हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं कुतुबुद्दीन ऐबक की कहानी। कुतुबुद्दीन ऐबक जो बारह सौ छह में हिंदुस्तान का पहला इस्लामिक शासक बनता है, गुलाम वंश का भी पहला शासक और दिल्ली सल्तनत का भी पहला शासक, हिंदुस्तान में तुर्की राज्य का भी पहला शासक और संस्थापक भी माना जाता है इसको। तो दोस्तों, कुतुबुद्दीन की कहानी शुरू होती है सुदूर तुर्की के एक कबीले से। एक कबीले में, एक परिवार में एक बालक जन्म लेता है। माता पिता की आर्थिक तंगियों के कारण पिता द्वारा उसे बेच दिया जाता है। खरीदने वाले होते हैं एक अध्यापक। वो कुतुबुद्दीन ऐबक को खरीद लेते हैं। क्योंकि वो अध्यापक थे तो स्वाभाविक था ज्ञान और शिक्षा उसको भरपूर मिलने वाली थी, और वही हुआ। उस समय की जो शिक्षाएं थीं और युद्ध कौशल था, उसमें अध्यापक जी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को पारंगत कर दिया। अब कुतुबुद्दीन ऐबक बहुत ही कम उम्र में शिक्षित भी हो गया और युद्ध कौशल में भी पारंगत हो गया। परंतु अध्यापक नहीं रहे। उनकी मृत्यु के बाद उनके बेटों द्वारा कुतुबुद्दीन ऐबक को बेच दिया जाता है। अब कुतुबुद्दीन ऐबक ऐसे ही एक दिन Muhammad Ghori के हाथों खरीद लिया जाता है। Muhammad Ghori का गुलाम बन जाता है। चूँकि युद्ध कौशल में निपुण था, अपने योग्यता और कौशल के आधार पे गौरी की नज़र उस पर पड़ती है और गौरी उसे अच्छे पद देता है। फिर उसकी पदोन्नति होते होते वो एक दिन Muhammad Ghori का सेनापति भी बन जाता है। अब चूंकि वो सेनापति था तो युद्ध कौशल में निपुण भी, तो उसे जिस काम के लिए भी भेजा जाता है वो पूरा करता है, अपना पूरा कौशल लगाता है, अपनी पूरी योग्यता दिखाता है। चूँकि Muhammad Ghori का कोई पुत्र नहीं था, इसलिए वो अपने गुलामों पे बहुत, जो योग्य गुलाम थे उन पे बहुत भरोसा करता था। और गौरी जब हिंदुस्तान के क्षेत्र जीतता है तो कुतुबुद्दीन ऐबक को उन सभी क्षेत्रों का नियंत्रण दे जाता है। और गौरी की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक शासक बन जाता है उन क्षेत्रों का। अब कुतुबुद्दीन ऐबक शासक है हिंदुस्तान में इस्लामिक सत्ता का पहला शासक। बारह सौ छह शुरू हो जाता है और कुतुबुद्दीन ऐबक गद्दी संभाल लेते हैं हिंदुस्तान में।
राजधानी इनकी लाहौर रहती है। कहा तो जाता है दिल्ली सल्तनत के पहले शासक, लेकिन दिल्ली सल्तनत थी, लाहौर इनकी राजधानी थी। मतलब नियंत्रण ये लाहौर से करते थे, कार्यालय इनका दिल्ली में भी था। तो संपूर्ण क्षेत्र पे ये लाहौर और दिल्ली से नियंत्रण स्थापित करते थे। बहुत ही दानी स्वभाव था इनका। कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है कि जो भी ये युद्ध में जीतते थे, धन संपत्ति दौलत, वो सब अपने सैनिकों और बाकी के जो इनके क्षेत्र के लोग थे उनमें बांट दिया करते थे। इसलिए इनको पदवी मिली लाखबक्स की। लाखबक्स का मतलब होता है लाखों का दानी। उस समय के एक विद्वान थे मिनाज उस सिराज, उन्होंने ऐबक की दानशीलता को देखा और उसे हातिम द्वितीय की उपाधि दी। तो मिनाज उस सिराज ने उन्हें हातिम द्वितीय कहा। योग्य होने के नाते, पढ़ा लिखा होने के नाते, शिक्षित होने के नाते कुतुबुद्दीन ऐबक ने बहुत सूफी संत और बड़े बड़े विद्वानों को अपने दरबार में शरण दी। Khwaja-Qutubuddin-Bakhtiar-Kaki उसी क्रम में उनके गुरु थे और ग्यारह सौ सत्तानवे में Khwaja-Qutubuddin-Bakhtiar-Kaki के नाम पे ही उन्होंने Qutub Minar की नींव रखी। अब Qutub Minar बनना शुरू हो जाती है दिल्ली में। और दोस्तों अक्सर ये कंफ्यूजन रहता है कि Qutub Minar का नाम कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम पे है या कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जी के नाम पे है। तो Khwaja-Qutubuddin-Bakhtiar-Kaki के नाम पे है Qutub Minar का नाम। फिर उसके बाद इसने कई निर्माण कार्य भी करवाए। Quwwat-ul-इस्लाम मस्जिद महरौली में और अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर नामक इमारतों का निर्माण भी इसने करवाया। उस ज़माने में जो शासक होते थे और जो सम्मान करते थे विद्वानों का, वो अपने दरबार में ही विद्वानों को रखते थे। मतलब आज की तरह हम लोग एक किताब खरीद के खुश हो जाते हैं, वो सीधे लेखकों को ही खरीद लेते थे। तो कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक ने हसन निजामी और फक्र-ए-मुदब्बिर उस समय के बड़े विद्वान थे, उनको अपने दरबार में शरण दी हुई थी, उनको अपने दरबार में रखा हुआ था। तो उनके दरबारी थे हसन निजामी और फक्र-ए-मुदब्बिर। एक दिन पोलो खेलते हुए, पोलो एक खेल होता है आजकल का मॉडर्न में उसको पोलो कहते हैं, मॉडर्न ज़माने में घोड़े पे बैठ के खेला जाता है, आप लोगों को पता होगा। उस समय उसे Chaugan कहा जाता था।
तो ये Chaugan खेलते हुए घोड़े से गिर जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक और बारह सौ दस में इसमें इसकी आकस्मिक मृत्यु हो जाती है। बारह सौ दस में कुतुबुद्दीन ऐबक समाप्त हो जाता है। और ये चूँकि आगे बता नहीं गया था कि अगला शासक कौन बनेगा, पहले ऐसा होता था कि जो शासक होते थे वो घोषित कर जाते थे कि मेरे बाद शासक कौन बनेगा। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। तो ये बारह सौ दस में समाप्त हो जाते हैं और इनका मकबरा बनवा दिया जाता है लाहौर में। आज भी मकबरा है इनका लाहौर में। ये थी कुतुबुद्दीन ऐबक की कहानी, पहले हिंदुस्तान के इस्लामिक सुल्तान, मुस्लिम सुल्तान। दोस्तों, अगले वीडियो में हम लोग आगे के शासकों को देखेंगे। बने रहिए हमारे साथ ऐसे ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगला वीडियो जल्दी डालता हूँ मैं। धन्यवाद भाई।